नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे अपने चैनल competition power में। आज हम Economics का जनरल Economics क्वेश्चंस लेकर आए हुए हैं। परिवर्तनशील अनुपातों के नियम से संबंधित होने वाला है वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमको मोटिवेट करते रहें। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के अनुसार सीमांत उत्पादन, कुल उत्पादन व औसत उत्पादन में से सबसे अंत में क्या घटना प्रारंभ होता है? तो यहाँ पर राइट आंसर दिया गया है कुल उत्पादन, यानी परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के अनुसार जब सीमांत उत्पादन और कुल उत्पादन, औसत उत्पादन ये सबसे अंत में इनमें घटना क्या प्रारंभ होता है, तो घटना प्रारंभ होता है कुल उत्पादन, यानी सबसे लास्ट में कुल उत्पादन घटना प्रारंभ होता है। क्वेश्चन नंबर टू है, परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के अनुसार मोड़ बिंदु यानी इन्फ्लेक्शन पॉइंट के बाद कुल उत्पादन किस प्रकार वृद्धि करता है? यानी जब Economics में परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के सिद्धांत के अंतर्गत जो इन्फ्लेक्शन पॉइंट यानी मोड़ बिंदु होता है तो वहाँ पर जो उत्पादन कैसे वृद्धि करता है, ये घटती हुई दर से वृद्धि करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित कथनों में से उत्पादन की प्रथम अवस्था के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो कहा दिया गया है इस अवस्था के अंत में औसत उत्पादन अधिकतम हो जाता है। और खा पॉइंट है, इस अवस्था के अंत में औसत उत्पादन सीमांत उत्पादन के बराबर पहुँच जाता है। इस अवस्था में बढ़ते प्रतिफल प्राप्त होते हैं। यानी यहाँ पे अगर ओवरऑल देखते हैं सभी क्वेश्चन जो ऑप्शंस दिए गए हैं वो सही हैं। यानी इस अवस्था के अंत में औसत उत्पादन सीमांत उत्पादन के बराबर पहुँच जाता है। इस अवस्था में बढ़ते प्रतिफल प्राप्त होते हैं और जो हमारा ऊपर का दिया जाए इस अवस्था के अंत में औसत उत्पादन क्या होता है वो अधिकतम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर नंबर, उत्पादन की तीसरी अवस्था में किस प्रकार के प्रतिफल प्राप्त होते हैं? तो ये उत्पादन की किस कह रहे हैं तीसरी अवस्था, यानी उत्पादन की तीसरी अवस्था में किस प्रकार के प्रतिफल प्राप्त होते हैं वो दिया गया है ऋणात्मक सीमांत प्रतिफल, क्योंकि उत्पादन की जो तीसरी अवस्था होती है वहाँ पे जो प्रतिफल है वो माइनस होने लगता है, यानी ऋणात्मक सीमांत प्रतिफल हमको वहाँ पे प्राप्त होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया गया है, निम्न में से कौन सी मान्यता परिवर्तनशील अनुपातों के नियम में नहीं ली गई है? तो परिवर्तनशील अनुपातों के नियम नहीं ली गई है, ये दिया है वस्तु को मौद्रिक इकाइयों में मापा जाता है, यानी खा वाला पॉइंट जो है ये परिवर्तनशील अनुपातों में नहीं लिया गया है। और जो लिए गए हैं उनको देखते हैं। का एक साधन परिवर्तनशील होता है जबकि अन्य साधन स्थिर रहते हैं, यानी ये वाला पॉइंट अनुपात में लिया गया है। दूसरा, प्रौद्योगिकी में कोई परिवर्तन नहीं होता है, इसको लिया गया है। और जो स्थिति होती है वो अल्पकालीन होती है। तो ये परिवर्तनशील अनुपातों के नियम में तीन पॉइंट लिए गए, खा वाला पॉइंट है वो नहीं लिया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उत्पादन की किस अवस्था में सीमांत उत्पादन गिरना प्रारंभ होता। अभी आपने देखा ऊपर ये तीसरी अवस्था की बात कर रहा है। तीसरी अवस्था में जो होता है ऋणात्मक उत्पादन प्रतिफल प्राप्त होते हैं, यानी ऋणात्मक सीमांत प्रतिफल। तो ये कौन सी अवस्था हुई? तीसरी अवस्था। क्वेश्चन नंबर सेवन दिया गया है, मोड़ वक्र पर, मोड़ वक्र पर स्पर्श रेखा किस वक्र को छूती है? तो राइट आंसर इसका दिया गया है कुल उत्पादन वक्र, यानी मोड़ वक्र पर जो इन्फ्लेक्शन पॉइंट होता है वहाँ पर जो रेखा है कुल उत्पादन वक्र को टच करती है। क्वेश्चन नंबर एट है, उत्पादन की किस अवस्था में कुल उत्पादन अधिकतम होता है? तो अधिकतम की यहाँ पे बात की गई है, बहुत ध्यान देने वाली बात है कि उत्पादन की किस अवस्था में, यानी किस अवस्था में प्रथम, द्वितीय, तीसरी, किस अवस्था में कुल उत्पादन जो अधिकतम होगा, तो वो अधिकतम होगा वो होगा दूसरी अवस्था में। ध्यान देना है, दूसरी अवस्था में क्या होगा, अधिकतम होगा। और तीसरी अवस्था में क्या होता है, जो प्रतिफल होते हैं, सीमांत प्रतिफल जो होता है वो ऋणात्मक होता है, यानी दूसरी अवस्था में अधिकतम होता है और तीसरी अवस्था में क्या होता है, ये माइनस हो जाता है, यानी ऋणात्मक प्रतिफल वहाँ पे प्राप्त होते हैं। तो आपको ध्यान रखना है, तीसरी अवस्था ऋणात्मक सीमांत प्रतिफल की होती है और दूसरी जो अवस्था होती है वो अधिकतम कुल उत्पादन की होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन दिया गया है, घटते प्रतिफल की प्रवृत्ति का पुराना आर्थिक यानी सिद्धांत किस अर्थशास्त्री द्वारा प्रारंभ किया गया था? क्वेश्चन को फिर से देख लेते हैं। घटते प्रतिफल की प्रवृत्ति का पुराना जो आर्थिक सिद्धांत है वो किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था, यानी किस अर्थशास्त्री ने प्रारंभ किया था? तो वो है टर्गट का ऑप्शन सही है, यानी यहाँ पे घटते प्रतिफल का पुराना जो सिद्धांत दिया गया था वो टर्गट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर टेन, मार्शल ने घटते प्रतिफल का सिद्धांत निम्न में से किस उद्योग पर लागू किया? तो जो मार्शल अर्थशास्त्री थे उन्होंने सभी पे यानी उपरोक्त सभी। इन्होंने कृषि पे, बिल्डिंग पे और खान एवं वन, यानी इन सभी में इन्होंने बताया था कि मार्शल जो सिद्धांत था कि घटते प्रतिफल का सिद्धांत, कि एक निश्चित समय के बाद है जो घटते प्रतिफल हमको प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया गया है, पैमाने के स्थिर प्रतिफल प्राप्त होते हैं जब उत्पादन के साधन पूर्णतया कैसे होते हैं? उपरोक्त में दिया है सभी सही हैं, यानी पैमाने के जो स्थिर प्रतिफल हैं, यानी जो पैमाने से स्थिर प्रतिफल प्राप्त होते हैं जब उत्पादन के साधन पूर्णतया विभाज्य हों और समरूप हों, स्थानापन्न हों, तब पैमाने के स्थिर प्रतिफल प्राप्त होने, यानी जो पूर्ण जो साधन होंगे जो उत्पादन में लिए जाएँगे वो विभाज्य होने चाहिए साधन, वो साधन की जो यूनिट्स इकाइयाँ हों वो समरूप होनी चाहिए, और वस्तुओं में स्थानापन्न जो यानी साधन होंगे, जो उत्पादन के साधन यानी वस्तुएँ जो ली जाएँगी वो कैसे हो, स्थानापन्न का उनमें गुण होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, उत्पादन के साधनों की अविभाज्यता के कारण किस प्रकार के पैमाने के प्रतिफल प्राप्त होते हैं? यानी उत्पादन की जो उत्पादन के जो साधन हैं उनकी अभी हमने अविभाज्यता के विभाज्यता की बात की, स्थानापन्नता की बात की, जहाँ पे स्थिर साधन प्रतिफल प्राप्त होते हैं। अब ये बात कर रहे हैं कि साधनों की अविभाज्यता के कारण किस प्रकार के साधन प्रतिफल प्राप्त होते हैं। तो यहाँ पे बढ़ते प्रतिफल यानी किस प्रकार के पैमाने के प्रतिफल प्राप्त होंगे, तो राइट आंसर इसमें दिया गया है बढ़ते प्रतिफल, यानी साधनों की अविभाज्यता होती है जिनको विभाज्य नहीं किया जा सकता है, उनको एक निश्चित समय के बाद हम यूज करते हैं तो बढ़ते प्रतिफल इसमें प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, जब किसी उद्योग अथवा उद्योग समूह में उत्पादन के पैमाने का बढ़ उत्पादन का पैमाना बढ़ता है तो वे किफ़ायतें अनेक फर्मों अथवा उद्योगों को समान रूप से उपलब्ध होती हैं और कहलाती हैं। यानी जब किसी उद्योग अथवा उद्योग समूह में उत्पादन का पैमाना काफ़ी बढ़ जाता है और जो तो किफ़ायतें जो होती हैं जो अनेक फर्मों अथवा उद्योगों को समान रूप से उपलब्ध होती हैं, इनको प्राप्त होती हैं, उनको कहा जाता है बाह्य किफ़ायतें। क्या कहा जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है, बाह्य किफ़ायतें। यानी जब किसी उद्योग अथवा उद्योग समूह में उनका पैमाना बढ़ता है यानी उनका प्रोडक्शन पावर बढ़ता है तो जो किफ़ायतें उनको उद्योगों को प्राप्त होती हैं उनको बाह्य किफ़ायतें कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टीन नंबर, निम्न किफ़ायतों का अवलोकन कीजिए। तो इसमें पहला पॉइंट दिया गया है संवर्धित परिणामों की किफ़ायतें, दूसरा दिया है संबंधित प्रक्रियाओं की किफ़ायतें, तीसरा दिया गया है गूढ़ उत्पादन के प्रयोग की किफ़ायतें। किस प्रकार की आंतरिक किफ़ायतों को प्रोफेसर केर्नक्रॉस, किसने? प्रोफेसर केर्नक्रॉस द्वारा उपरोक्त किफ़ायतों में वर्गीकृत किया गया है। तो यानी ये दिया गया है केर्नक्रॉस द्वारा, तो कैसी किफ़ायतों के रूप में वर्णित किया गया? ऑप्शन में देखेंगे का का राइट है, यानी तकनीकी, यहाँ पे तकनीकी किफ़ायतों को इसमें वर्णित किया गया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और एक अपना प्यारा सा अमूल्य कमेंट ज़रूर दें। क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन सी वास्तविक बाह्य किफ़ायतें हैं? यानी अभी किफ़ायतों की बात हुई थी जब प्रोडक्शन पावर बहुत ज़्यादा होती है, उत्पादन क्षमता पैमाना बहुत बड़ा हो जाता है। अब वो वास्तविक किफ़ायतों में बाह्य किफ़ायतें निकाली गई हैं, बाह्य किफ़ायतें। तो बाह्य किफ़ायतें का यहाँ पर राइट दिया गया, सूचना की किफ़ायतें, ये सूचना की किफ़ायतें ओनली राइट आंसर यहाँ पर है, सूचना की किफ़ायतें, यानी बाह्य किफ़ायतें होती हैं वास्तविक जिन्हें हम कहते हैं वो बाह्य सूचना। क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं, बिजली कंपनी द्वारा फर्मों को रियायती दरों पर पर्याप्त और निरंतर बिजली सप्लाई करने से मिलने वाली किफ़ायतें होती हैं। यानी पर्याप्त और लगातार इनको जो बिजली प्राप्त की जाती है तो इससे प्राप्त होने वाली किफ़ायतों को क्या कहते हैं? आर्थिक बाह्य किफ़ायतें। क्या कहते हैं? आर्थिक बाह्य किफ़ायतें उनको संबोधित किया जाता है। यानी बिजली कंपनी है, जो फर्म है, वो रियायती दरों पे क्या करते हैं, पर्याप्त मात्रा में और निरंतर हैं बिजली सप्लाई करते हैं। इससे जो किफ़ायत मिलती है जिसको कहा जाता है बाह्य आर्थिक किफ़ायत, क्योंकि ये आर्थिक परिणाम देती है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, केवल एक उद्योग के साधनों की बाजार कीमतों में वृद्धि से किस प्रकार की अमितव्ययताएं प्राप्त होती हैं? यानी केवल एक उद्योग के साधनों की जो बाजार है कीमतों में वृद्धि से किस प्रकार की वहाँ पे अमितव्ययताएं पाई जाती हैं? तो ये भी यानी आर्थिक से संबंधित है, आर्थिक बाह्य, यानी राइट आंसर ये यदि यहाँ यही दिया है आर्थिक बाह्य। क्वेश्चन नंबर एटीन है, वह वक्र जिस पर श्रम और पूंजी के विभिन्न संयोग समान उत्पादन प्रकट करते हैं कहलाता है। तो वो क्या कहलाता है? यहाँ पर राइट आंसर में ये सभी दिए गए हैं, सही हैं, उपरोक्त सभी। यानी पहला दिया गया है सममात्रा वक्र, समोत्पाद वक्र, उत्पादन उदासीनता वक्र। यानी तीनों वक्र की बात की गई, जो सममात्रा वक्र, समोत्पाद वक्र और उत्पादन उदासीनता वक्र। ये वह वक्र जिस पर श्रम और पूंजी के विभिन्न जो संयोग होते हैं समान उत्पादन प्रकट करते हैं तो कहलाता है। यानी जब श्रम और पूंजी को ये उत्पादन के साधनों को लिया जाता है और जब इनसे उत्पादन जो प्रदान प्राप्त होता है तो उन वक्रों को हम सममात्रा वक्र, समोत्पाद वक्र और उत्पादन उदासीनता वक्र के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 जो है वो इस प्रकार है, श्रम के सीमांत भौतिक उत्पादन का पूंजी के सीमांत भौतिक उत्पादन से अनुपात क्या कहलाता है? फिर से देखें, श्रम के सीमांत भौतिक उत्पादन का पूंजी के सीमांत भौतिक उत्पादन से अनुपात क्या कहलाता है? यानी श्रम का सीमांत उत्पादन यानी लेबर मार्जिनल भौतिक उत्पादन प्रोडक्शन इसका, और इसका अनुपात बटे सी पूंजी का यानी कैपिटल का मार्जिनल, ठीक है, तो इसका अनुपात क्या कहलाता है? ये तकनीकी स्थानापन्नता की सीमांत दर कहलाता है। क्वेश्चन को फिर से समझ लें, श्रम के सीमांत भौतिक उत्पादन का यानी श्रम का जो सीमांत भौतिक उत्पादन है उसका उत्पादन का पूंजी के सीमांत भौतिक उत्पादन से अनुपात क्या कहलाता है? यानी श्रम का सीमांत भौतिक उत्पादन और पूंजी के सीमांत भौतिक उत्पादन से अनुपात तकनीकी स्थानापन्नता की सीमांत दर कहलाता है। Question number twenty, M R T S C L तकनीकी स्थानापन्नता की सीमांत दर की प्रवृत्ति कैसी होती है? तो इसकी प्रवृत्ति कैसी होती है? ये घटती जाती है, एक यानी घटती जाती है। यानी एम आर टी एस जब है सी एल तकनीकी स्थानापन्नता के सीमांत दर की प्रवृत्ति कैसी होती है? घटती जाती है। ये वीडियो कैसा लगा आपको हमको कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। आप कैसे वीडियो पसंद है, वीडियो समझ में आ रहा है या नहीं, इसके बारे में ज़रूर बताएं। जय हिंद।